Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, क्या आप भी third party loan settlement में फंस चुके हैं, उसके आप जाल में फंस चुके हो, तो क्या ये सही में, ये सचमुच में आपका जो अगर लोन लेते हो किसी भी बैंक के थ्रू, तो जो थर्ड पार्टी लोन एप्लीकेशन है क्या आपका सेटलमेंट सही में कराता है या फेक है या आपको फंसाता है। तो इस वीडियो में मैं आपको third party loan application settlement के बारे में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करोगे और स्टेप बाय स्टेप देखोगे तो आपको सारा डिटेल में मैं एक्सप्लेन करके और इसका सॉल्यूशन भी बताने वाला हूं कि कैसे अगर आप कोई भी बैंक से लोन लिए हो तो कैसे आप टोटल सेटलमेंट कर सकते हो, क्या क्या प्रोसेस है, सारा कुछ डिटेल में बात करने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे आप अगर third party loan settlement में अगर आप फंस चुके हो तो कैसे उससे आप बाहर आ सकते हो और क्या क्या इसका सॉल्यूशन है। तो वीडियो को लाइक करो और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करो। गाइस सबसे पहले मैं आपको एग्जाम्पल के रूप में समझाऊं, अगर किसी बैंक के थ्रू अगर मान लो एक लाख का आपने लोन लिया, ठीक है, और आप उसको रिपेमेंट तो करते होगे, लेकिन अब कुछ दिनों के बाद लाइक अगर हाफ रिपेमेंट कर दिए, पचास हजार का लोन को रिपेमेंट कर दिए, उसके बाद अगर नेक्स्ट रिपेमेंट का मंथ आता है आपको देने का, तो उस समय आपको कोई भी कारणवश आपके पास पैसे न होते हैं और आप चाहते हो कि रिपेमेंट तो भाई तो डिले हो रहा है, कैसे रिपेमेंट करूं, और आपके पास कोई प्रॉब्लम की वजह से आपको पैसे होते ही नहीं होते हैं, तो आपको इसी समय क्या होता है कि कुछ सोशल मीडिया के through like Instagram, Twitter, Facebook और यूट्यूब पे कुछ भी सारे loan settlement के ऐसे आप उन लोगों को कांटेक्ट करते हो, third party loan settlement के कांटेक्ट करते होगे, तो वहां पे आपको बोलता है, वहां पे इतना आपको विश्वास दिला दिया जाता है, इतना सांत्वना दिया दिया जाता है कि हाँ आपका लोन को पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा। लेकिन अगर अगर आप पचास हजार का लोन रिपेमेंट करना है तो बस आप मुझे पांच हजार ही रुपया दो और आपका पचास हजार क्लियर हो जाएगा पूरी तरीके से। अगर आप किसी बैंक के थ्रू लोन लिए होगे तो उस सेटलमेंट कर दूंगा, मैं कर दूंगा, मैं आपका पूरी तरीके से आपका टोटल रिपेमेंट करा दूंगा, सेटलमेंट करा दूंगा। तो गाइस सबसे पहले वो क्या बोलता है कि पांच हजार मेरे को पैसे दो और आपका पचास हजार ऐसे ही आपका माफ हो जाएगा, यानी कि बैंक में जाने की जरूरत नहीं है, मुझे पांच हजार दो और आपका टोटली आपका लोन जो है सेटलमेंट हो जाएगा। तो गाइस आप क्या करते हो, उनके झांसे में आ जाते हो और अपना सारा डिटेल्स मांगता है। डिटेल्स में लाइक आपका पैन कार्ड, आधार कार्ड, जितने भी आपका पर्सनल इंफॉर्मेशन होता है ना, सारा डिटेल्स आपसे मांग लेता है। उसके बाद आपको तो झांसा आ ही जाता होगा कि आप उसको टोटल देते होगे। उसके बाद कुछ आपसे सिग्नेचर वगैरह करा लेता है। तो जैसे ही आप सारा डिटेल्स उन लोगों के पास दे देते होगे तो उसके बाद अब आपसे क्या करता है, जितने भी लाइक अगर आपका बैंक से और आपसे जो कंटेंट होता है वो पूरी तरीके से टूट जाता है और आपको बैंक जो है आपको कांटेक्ट ना कर पाती है। तो गाइज आपको लाइक अगर आपसे जितने भी परमिशन जो थर्ड पार्टी लोन एप्लीकेशन जो आपसे डिटेल्स लिया था loan settlement कराने के लिए, तो वो आपसे क्या करता है, सारा डिटेल्स मांग लेता है। तो बैंक तो सबसे पहले आप ही को कॉल करेगा, लेकिन आपके पास नहीं जाता होगा। क्यों? क्योंकि आपने तो थर्ड पार्टी को अपना सारा डिटेल्स दे दिया है, तो सारा डिटेल्स तो थर्ड पार्टी के पास जाएगा। तो इसलिए बैंक के बीच में आपका जो कॉन्टेक्ट था वो तो पूरी तरीके से आपका कट जाता है। और आपको भाई सबसे पहले तो आपको पांच हजार तो उसको दिए, वहां तो आपका चूना लगेगा ही लगेगा, जो थर्ड पार्टी आपका एप्लीकेशन है जहां से भी अगर आप लोन को सेटलमेंट कराना चाहते हो वहां भी लगेगा। और ऐसा नहीं होता है कि थर्ड पार्टी जो आपका गारंटी दिया है कि मैं आपका पचास हजार का लोन आपको पांच हजार में ही क्लियर कर दूंगा, तो ऐसा कभी नहीं होता है। आपको लास्ट में जाकर के बैंक को आपको पचास हजार का पचास हजार टोटल रिपेमेंट करना ही करना पड़ेगा। तो आपको ऐसे किसी थर्ड पार्टी के थ्रू आपका loan settlement नहीं कराना है। मैं तो आपको यही बोलूंगा, सजेस्ट करूंगा कि अगर आपको पैसे रिपेमेंट करने में बैंक को कुछ भी दिक्कत होता है, कोई भी प्रॉब्लम होता है, तो डायरेक्ट आप बैंक से कॉन्टेक्ट करो, बैंक से डील करो कि मेरे पास अभी पैसे नहीं है, आप एक दो मंथ का और मेरे को रिपेमेंट करने का समय दो, या आप मेरे को कुछ डिस्काउंट दो और टोटल मैं आपका रिपेमेंट कर दूंगा कुछ ही दिनों के बाद है। तो भाई सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको इन सब सारे फर्जी third party loan settlement में पड़ोगे तो आपसे पैसे भी लेगा, आपका सारा डेटा का परमिशन लेगा और फिर बाद में आपसे बहुत बड़ा प्रॉब्लम भी हो सकता है। तो ऐसे third party loan settlement के रूप में आपको नहीं फंसना है, इन सब सारे के जाल में नहीं फंसना है। तो गाइस ये कुछ देख सकते हो इमेजेस, जहां से कि अगर आप देख सकते हो काफी सारे इमेजेस देखने के लिए मिल जाता है। ये सब कंपनी के थ्रू अगर आप कॉन्टेक्ट करते हो थर्ड पार्टी के थ्रू तो loan settlement कराने के नाम पे आपसे चार्ज किए जाते हैं और फाइनली आपको बैंक को भी देना पड़ता है और इधर भी दोगे तो दोनों जगह चूना लग जाएगा। तो मैं आपको आशा करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा कि third party loan settlement के झांसे में नहीं फंसना है और आपको डायरेक्टली बैंक के थ्रू डील करना है और उनसे आपको बोलना है कि मेरे पास पैसे अभी नहीं है, मैं थोड़ा टाइम और लेना चाहता हूं और आपको पैसे पूरी तरीके से क्लियर कर दूंगा। तो आपको डायरेक्टली बैंक के थ्रू कॉन्टेक्ट करना है। तो I hope कि आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच किए होगे और स्टेप बाय स्टेप देखे होगे तो आपको इस वीडियो में पता चल गया होगा कि किसी भी third party loan settlement के झांसे में, जाल में नहीं फंसना है। डायरेक्टली अगर जो भी बैंक से अगर आप लोन लेते हो डायरेक्टली बैंक के में जाओ और वहां से आप बोलो कि मैं आपको रिपेमेंट कर दूंगा लेकिन कुछ महीने बढ़ा दो या कुछ डिस्काउंट कर दो, तो इस तरीके से आपका बैंक भी बात मान जाएगा और आप जो third party loan settlement के झांसे में फंसते होगे तो ये भी नहीं फंसोगे। तो इस तरीके से आपको पूरा सॉल्यूशन पता चल गया होगा। इसके बाद कोई भी डाउट होता है, कोई भी प्रॉब्लम होता है तो कमेंट करो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। तो मिलते हैं ऐसे ही नए और मजेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।